नमस्कार विद्वान साथियों, मैं दुर्गेश विश्वकर्मा स्वागत करता हूं स्टडी फॉर exams में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं, हमारे कई पेड कोर्स चलते हैं। अगर आप हमारे पेड कोर्स को लेना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं और हमारे TELEGRAM ग्रुप को आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए। तो देखते हैं आज का पहला प्रश्न। हिंदी की आदि जननी कौन है? महाराष्ट्री, गुजराती, बिहारी या संस्कृत भाषा? इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी संस्कृत। हिंदी की आदि जननी संस्कृत भाषा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संयुक्त व्यंजन चुनिए। छ, फ, झ या छ। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी छ। संयुक्त व्यंजन छ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, दंतोष्ठ किस वर्ण का उच्चारण स्थान है? स, व, क, त। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी व। व का उच्चारण स्थान दंतोष्ठ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, य, र, ल, व किस वर्ग के व्यंजन है? तालव्य के, ऊष्म के, अंतःस्थ के, ओट्स के। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी अंतःस्थ के। य, र, ल, व अंतःस्थ वर्ग के व्यंजन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुवाद में प्रयुक्त उपसर्ग है आ, अनु, अव, अन। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी अनु। अनुवाद में अनु उपसर्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भाववाचक संज्ञा बताइए। सोना, गंगा, क्रोध, पानी। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी क्रोध। क्रोध एक भाववाचक संज्ञा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वचन कितने प्रकार के होते हैं? पाँच, चार, छः, दो। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी दो। वचन दो प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। नेक्स्ट क्वेश्चन, लिंग की दृष्टि से दही क्या है? स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, नपुंसकलिंग, उभयलिंग। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी पुल्लिंग। दही एक पुल्लिंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी अस्पृश्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन, शुद्ध वर्तनी का चयन कीजिए। Option A, option B, option C या ऑप्शन डी। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी कुमुदिनी शुद्ध वर्तनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनाथ का विलोम बताइए। धनी, सनाथ, बेकार, निर्धन। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी सनाथ। अनाथ का विलोम सनाथ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकाधिकार का विलोम बताइए।
अनेकाधिकार, पराधिकार, सर्वाधिकार, परमाधिकार। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी सर्वाधिकार। एकाधिकार का विलोम सर्वाधिकार होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेय का विलोम बताइए। हास्य, ग्राह, हार, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी ग्राह है। हेय का विलोम ग्राह्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, संन्यासी का विलोम बताइए। संन्यासी शब्द में अनुस्वार और आधा ना दोनों का इस्तेमाल होता है। यह शुद्ध वर्तनी में भी प्रयोग होता है। इसका विलोम राजा, भोगी, ब्रह्मचर्य या गृहस्थ कौन सा होगा? इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी गृहस्थ। संन्यासी का विलोम गृहस्थ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूक का विलोम बताइए। हास, वाचाल, साप, गौड़। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी वाचाल। मूक का विलोम वाचाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो पहले कभी ना हुआ हो उसे क्या कहा जाता है? अपूर्व, पुराना, अभूतपूर्व, विस्मय। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी अभूतपूर्व। जो पहले कभी ना हुआ हो उसे अभूतपूर्व कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विज्ञान शब्द में कौन सा उपसर्ग है? वि, विज्ञ, ज्ञान, अन। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए वी। विज्ञान शब्द में वी उपसर्ग है। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय है? क, इक, अक, आक। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी अक। लेखक शब्द में अक प्रत्यय है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चावल शब्द किस प्रकार का शब्द है? रूढ़, यौगिक, योग रूढ़, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए रूढ़। चावल एक रूढ़ शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से तत्सम शब्द को बताइए। अनजान, घोटक, सच, पत्ता। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी घोटक। घोटक एक तत्सम शब्द है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर्वनाम कितने प्रकार के होते हैं? छः, पाँच, चार, आठ। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए छः। सर्वनाम छः प्रकार के होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये जो विराम चिन्ह का बनाया गया है विराम चिन्ह को, यह किसका चिन्ह है? योजक का, अल्प विराम का, हंस पद का, अर्ध विराम का। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी अल्प विराम का। यह अल्प विराम का चिन्ह है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राम की गाय दूध देती है, वाक्य के प्रकार बताइए। सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए सरल वाक्य। राम की गाय दूध देती है, यह एक सरल वाक्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर के पट खोलना का अर्थ है प्रशंसा करना, भेद खोलना, विवेक से काम लेना, अपमानित करना। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी विवेक से काम लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन, चोर चोर डॉट डॉट भाई, सगे, चचेरे, मौसेरे, ममेरे, इसमें क्या भरा जाएगा? इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी मौसेरे। चोर चोर मौसेरे भाई होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राम नाम जपना पराया माल अपना का अर्थ क्या होता है? धोखे से धन जमा करना, दान करना, सर्वज्ञ करना, दूसरों से सहानुभूति रखना। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए धोखे से धन जमा करना। नेक्स्ट क्वेश्चन, अद्भुत रस का स्थायी भाव बताइए। निर्वेद, विस्मय, उत्साह, भय। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी विस्मय। अद्भुत रस का स्थायी भाव विस्मय होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रेमचंद जी का जन्म कहाँ हुआ था? लखनऊ, बस्ती, इलाहाबाद, वाराणसी। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी वाराणसी। प्रेमचंद जी का जन्म वाराणसी के लम्ही ग्राम में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चरण कमल बंदव हरिराई में कौन सा अलंकार है? श्लेष अलंकार, रूपक, उपमा, अतिशयोक्ति। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी रूपक। चरण कमल बंदव हरिराई में रूपक अलंकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनुपम का पर्यायवाची कौन नहीं है? अनुड़, अमीय, अतुल, अपूर्व। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी अमीय। अन्य तीनों अनुड़, अतुल, अपूर्व अनुपम के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, आंख का पर्यायवाची कौन नहीं है? नयन, तुरंग, लोचन, नेत्र। इसका जो सही आंसर ऑप्शन बी तुरंग। तुरंग घोड़े का पर्यायवाची होता है। अन्य तीनों नयन, लोचन और नेत्र आंख के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उग्र का पर्यायवाची कौन नहीं है? प्रचंड, उत्कट, तीव्र, योग्य। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी योग्य। अन्य तीनों तीव्र, प्रचंड और उत्कट उग्र के पर्यायवाची हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंद्र का paryavachi कौन नहीं है? गगन, देवराज, सुरपति, देवेंद्र। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए गगन। अन्य तीनों सुरपति, देवेंद्र और देवराज इंद्र के paryavachi हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पवन का paryavachi कौन नहीं है? वायु, हवा, पयस, समीर। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी पयस। पवन का paryavachi नहीं है। अन्य तीनों वायु, हवा और समीर पवन के paryavachi हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सर सर का सही अर्थ बताइए। समान संयम, बाण, तालाब, नगरपुरा, बंधन समीप। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी बाण, तालाब। पहले सर का अर्थ होता है बाण और दूसरे सर का अर्थ होता है तालाब, सरोवर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंश अंश का सही अर्थ बताइए। हिस्सा कंधा, दूसरा अनाज, घर प्राचीन, आग हवा। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए हिस्सा और कंधा। पहले अंश का अर्थ होता है हिस्सा और दूसरे अंश का अर्थ होता है कंधा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक भारतीय आत्मा किसे कहा जाता है? रामधारी सिंह दिनकर, सुमित्रा नंदन पंत, माखनलाल चतुर्वेदी, जयशंकर प्रसाद। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी माखनलाल चतुर्वेदी। एक भारतीय आत्मा माखनलाल चतुर्वेदी को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बाल चित्रण में कौन सा कवि श्रेष्ठ है? रसखान, सूरदास, मीराबाई, कबीरदास। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी सूरदास। बाल चित्रण में सूरदास कवि श्रेष्ठ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी की पहली महिला लेखिका का क्या नाम है? बंग महिला, चंद्र किरण, चंद्रकांता, सत्यवती। इसका जो सही आंसर ऑप्शन ए बंग महिला। अगर आप लोगों को इनका पूरा नाम, ये रहने वाली कहाँ थी, इनके पति का नाम अगर पता है तो आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। इसका उत्तर हम अगली वीडियो में देंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, रामचरितमानस में कुल कितने दोहे हैं? ग्यारह सौ चौरासी, सात सौ उन्नीस, एक हज़ार चौहत्तर, नौ सौ पैंतालीस। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी एक हज़ार चौहत्तर। रामचरितमानस में कुल एक हज़ार चौहत्तर दोहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, परीक्षा गुरु किसने लिखा है? जयशंकर प्रसाद, मोहन राकेश, लाला श्रीनिवास दास, अज्ञेय। इसका जो सही आंसर है option C Lala Srinivas Das. Next question, निम्नलिखित में से एक वचन बताइए। आंसू, दर्शन, बाल, सामग्री। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी सामग्री। अन्य तीनों आंसू, बाल और दर्शन बहुवचन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मनोहर में कौन सी संधि है? गुण संधि, वृद्धि संधि, अयादि संधि, विसर्ग संधि। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी विसर्ग संधि। मनोहर में विसर्ग संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सद्भावना में कौन सी संधि है? व्यंजन संधि, गुण संधि, यण संधि, वृद्धि संधि। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन ए व्यंजन संधि। सद्भावना में व्यंजन संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसमें सत प्लस भावना होती है, इसके कारण से इसमें व्यंजन संधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रयोगशाला में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास, अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन सी तत्पुरुष समास। प्रयोगशाला में तत्पुरुष समास है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नर नारी में कौन सा समास है? बहुव्रीहि समास, द्वंद्व समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास। इसका जो सही आंसर ऑप्शन बी द्वंद्व समास। नेक्स्ट क्वेश्चन, कवि वचन सुधा पत्रिका का संपादन किसने किया? बालकृष्ण भट्ट, श्याम सुंदर दास, जयशंकर प्रसाद, भारतेंदु हरिश्चंद्र। इसका जो सही आंसर ऑप्शन डी भारतेंदु हरिश्चंद्र। कवि वचन सुधा पत्रिका का संपादन भारतेंदु हरिश्चंद्र जी ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, सरकारी पत्र में स्वनिर्देश के लिए क्या प्रयुक्त होता है? प्रार्थी, भवदीय, भवदीया, तुम्हारा, इनमें से कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन बी भवदीय, भवदीया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अटेस्ट का हिंदी में अर्थ बताइए। परिशिष्ट, उपकरण, अभिवृत्ति, अनुप्रमाणित करना। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी अनुप्रमाणित करना। अटेस्ट का हिंदी में अर्थ अनुप्रमाणित करना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलगू चौधरी प्रेमचंद के किस कहानी के पात्र हैं? कफन, ईदगाह, मंत्र, पंच परमेश्वर। इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी पंच परमेश्वर। अलगू चौधरी पंच परमेश्वर कहानी के मुख्य पात्र हैं। वीडियो को पूरा देखने धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।